हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों, आजकल इन्वेस्ट करने के लिए बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं, लेकिन जो लोग पहली बार इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनके लिए hybrid fund बेस्ट ऑप्शन है। आप चाहे तो शेयर मार्केट या mutual fund में इन्वेस्ट कर सकते हैं। शेयर मार्केट बहुत ही रिस्की होता है, इसलिए आप mutual fund में इन्वेस्ट कर सकते हैं।
mutual
fund कई प्रकार के होते हैं, जिसमें हाइब्रिड, इक्विटी और डेप्ट fund शामिल है। mutual fund का एक प्लान है hybrid fund, जिसमें डेप्ट और इक्विटी दोनों शामिल होते हैं। जो भी इन्वेस्टर कम रिस्क के साथ इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि hybrid fund कम रिस्की होते हैं, क्योंकि इसमें इक्विटी और डेप्ट दोनों शामिल होते हैं, इसलिए इसमें balance होता है। hybrid fund कई तरह के होते हैं। फर्स्ट, एग्रेसिव hybrid fund. इस प्रकार के fund में 20 से 30 परसेंट हिस्सा डेप्ट और बाकी 60 से 80 परसेंट इक्विटी शामिल होता है। सेकंड है मल्टी एसेट fund. इस fund में 20 टू 30 परसेंट हिस्सा डेप्ट, 65 परसेंट हिस्सा इक्विटी और 10 टू 15 परसेंट हिस्सा गोल्ड में इन्वेस्ट किया जाता है। थर्ड है कंजर्वेटिव hybrid fund. इस fund में इन्वेस्टमेंट अमाउंट में से 10 टू 20 परसेंट इक्विटी और इसके साथ बाकी का हिस्सा डेप्ट या अन्य रेगुलर इनकम सोर्स में किया जाता है। फोर्थ है इक्विटी सेविंग्स fund. इस तरह के fund में 65 परसेंट इक्विटी, 10 परसेंट डेप्ट शामिल होता है। ऐसे fund में इक्विटी, डेप्ट और आर्बिट्रेज fund होते हैं। आर्बिट्रेज fund उस fund को कहते हैं जिसमें 65 परसेंट अमाउंट इक्विटी में इम्पॉर्टेंट है। एंड लास्ट है डायनामिक fund. इस प्रकार के fund में पूरा इन्वेस्टमेंट या तो इक्विटी में किया जाता है या फिर डेप्ट में। I hope दोस्तों आप लोगों को इस वीडियो के थ्रू hybrid fund के बारे में जानने का मौका मिला होगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा।